स्वर्ग में क्या हो रहा है, ये सवाल क्यों? कुलसियों तीन दो, पृथ्वी पर की नहीं परंतु स्वर्गीय वस्तुओं पर ध्यान लगाओ। ये वचन उन लोगों के लिए है जिन्होंने प्रभु यीशु को ग्रहण करके नया जीवन प्राप्त कर लिया है। अब उनका ध्यान पृथ्वी पर हो रही बातों के ऊपर नहीं परंतु स्वर्ग की ओर होना जरूरी है। आइए इन बातों को परमेश्वर के पवित्र वचन से जानते हैं। जैसा कि आज हम जानते हैं, कलीसिया विभिन्न प्रकार के सताव में से गुजर रही है। ऐसी परिस्थितियों में परमेश्वर का वचन हमें स्वर्ग में क्या हो रहा है उसकी ओर ध्यान लगाने को कह रहा है। अब सवाल यह है कि जो स्वर्ग में हो रहा है उन बातों को किसने देखा और उसका जीवन कैसा था? क्या वो व्यक्ति इन संसारिक बातों से डर गया? आइए इन तमाम बातों का हम पवित्र Bible से अध्ययन करेंगे। जब प्रभु यीशु मसीह मुर्दों में से तीसरे दिन जीवित हो गए तो उन्होंने अपने चेलियों को खुशखबरी देकर संसार में भेजा। मरकुस सोलह पंद्रह में, तुम सारे जगत में जाकर सारी सृष्टि को खुशखबरी सुनाओ। मत्ती अट्ठाईस उन्नीस में महान उद्देश्य भी दिया कि जगत के सब के लोगों को आज्ञा मानना सिखाओ और चेले बनाओ। इन दोनों बातों को जब प्रभु के दासों ने पूरा करना आरंभ किया, इन सत्य की बातों का विद्रोह होना शुरू हुआ, जैसा आज के दिन भी होता है। मगर प्रभु यीशु मसीह ने उनके साथ वादा दिया था कि मैं जल्दी आ रहा हूं। इसी बात को वो समझते हुए जगत की चारों ओर निकल पड़े। तकरीबन आधे संसार में उन्होंने गॉस्पेल को शेयर कर दिया। अब सताव में तसल्ली की बात कैसे देनी है, इन बातों का प्रकाश प्रभु यीशु मसीह ने अपने चेले यूहन्ना को दिया। यूहन्ना भी बड़े सताव में था। जब यूहन्ना को बंदी बनाकर पातमुस नामक एक टापू में छोड़ दिया था, वहां रोमी साम्राज्य के लोग बंधवई लोगों से जबरन काम करवाते थे। ऐसी परिस्थिति में यूहन्ना को प्रभु यीशु मसीह ने स्वर्ग का प्रकाश दिखाया।
वचन का सही प्रकाश और स्वर्ग में क्या हो रहा है, प्रभु यीशु मसीह केवल उसी को दिखाते हैं जो प्रभु यीशु मसीह को अथाह प्यार करते हैं और संसारिक वस्तुओं से और संसारिक कष्टों से और चिंताओं से अपने ध्यान को हटा लेते हैं। पहले हम जानेंगे कि यूहन्ना यीशु मसीह को सबसे अधिक प्यार करते थे। बातों बातों में और दूसरे चेलों को दिखाने के लिए ऐसा लगता है कि जैसे पतरस प्यार करता है। आइए पवित्र वचन से हम यूहन्ना चेले के बारे में देखेंगे। यूहन्ना तेरह तेईस, उसके चेलों में से एक जिससे यीशु प्रेम रखता था, यीशु की छाती की ओर झुका हुआ देखा। यूहन्ना ऐसा चेला था जो प्रभु यीशु मसीह की हृदय की आवाज को भी समझ लेता था। इसीलिए प्रभु यीशु मसीह ने इस भेद को उसे बता दिया था कि मुझे कौन पकड़वाने वाला है। ये बात यूहन्ना ने अपने हृदय में रखी हुई थी। यूहन्ना इक्कीस अध्याय वचन बीस, यहां पतरस भी कहता है कि यूहन्ना को प्रभु यीशु मसीह सबसे ज्यादा प्यार करते हैं। दूसरे चेले तो जहां तक भी विश्वास करते थे, जैसा इसी अध्याय में तेईस वचन में लिखा हुआ है कि हो सकता है ये चेला प्रभु यीशु मसीह के आने तक भी जीवित रहे। सबसे लंबी उम्र वाला यही चेला था। इस चेले ने अपने जीवन में प्रभु यीशु मसीह के जाने के बाद बहुत कष्ट भी सहे, परंतु किसी भी बात का प्रभु यीशु मसीह को दोष नहीं दिया, उल्लाहना नहीं दिया। इसीलिए पातमुस टापू पे प्रभु यीशु मसीह ने यूहन्ना को इस वचन का भेद दिया कि स्वर्ग में क्या हो रहा है। प्रकाशित वाक्य के पहले अध्याय में यूहन्ना ने स्वर्ग में प्रभु यीशु मसीह का क्या प्रकाश है उसका दर्शन किया। स्वर्ग में प्रभु यीशु मसीह की क्या शान है, इन बातों को यूहन्ना ने ही देखा। स्वर्ग में प्रभु यीशु मसीह की इतना तेज और महिमा देखकर प्रकाशित वाक्य एक और सत्रह वचन में यूहन्ना कहता है, मैं मुर्दे के समान गिर पड़ा और प्रभु यीशु मसीह ने दाहिने हाथ से उसे पकड़कर कहा, ना डर, मैं पहला और पिछला हूं, मैं जीवित हूं, मैं मुर्दा था, देख अब मैं जुगो न जुग जीवित हूं, मेरे पास मौत और पाताल की चाबियां हैं। इस वचन को इस वीडियो में इसलिए डाला गया है कि आप मसीही लोग एक निर्णय करें, क्या आप भी यूहन्ना के समान प्रभु यीशु मसीह को प्यार करने वाले हैं या नहीं? यदि हैं तो प्रभु यीशु मसीह आपसे ये कह रहे हैं, जैसा मत्ती छह नौ और दस में प्रभु यीशु मसीह ने सबको कहा कि पिता परमेश्वर से प्रार्थना करो कि स्वर्ग का राज्य इस पृथ्वी पर आए। यदि आप निर्णय करते हैं कि मैं सबसे ज्यादा प्रभु यीशु मसीह को प्यार करूंगा, तो फिर प्रभु यीशु मसीह आपको यूहन्ना की तरह बतलाएंगे कि स्वर्ग में प्रभु यीशु मसीह की क्या महिमा है, क्या शान है। वैसी ही शान हम इस पृथ्वी पर प्रभु यीशु मसीह की लेकर आएंगे। अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है, आज प्रभु के चेले इस पृथ्वी पर अपनी शान और अपने आप को चमकाना चाहते हैं। ये ही बड़ी समस्या है। इस वीडियो का अगले भाग में और वचन डाला जाएगा इस बात को समझने के लिए कि स्वर्ग में क्या हो रहा है। आइए इस वचन को दूसरे मसीही भाई बहनों से अवश्य शेयर करें ताकि प्रभु की शान इस पृथ्वी पर बढ़ जाए। आमीन।